हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMkC चैनल में मैं आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज जिस शेयर के बारे में मैं बात करने वाला हूँ वो आप देख सकते हैं, वो है Aditya Birla कैपिटल। मेरे कमेंट सेक्शन में सबसे ज़्यादा Aditya Birla कैपिटल के बारे में मुझे पूछा जाता है, सर इस शेयर में क्या करें? क्योंकि मैं कहना चाहता हूँ कि इस शेयर से रिलेटेड बहुत ही सोशल नेटवर्किंग पे बहुत ही पॉपुलैरिटी से मतलब बोला था कि ये शेयर खरीदो तो आने वाले समय में बहुत ही आपको शानदार रिटर्न मिलेगा। और उनका बैकग्राउंड क्या दिया था उन्होंने कि बहुत ही ब्रांड नेम है, आप देख सकते हो Aditya Birla कैपिटल डेफिनेटली अ ब्रांड नेम। और सेकंड और एक एग्जांपल उनको बोला था कि बजाज फाइनेंस जैसे था, बहुत ही पहले लो चल रहा था, पेनी स्टॉक लाइक था पहले बजाज फाइनेंस, और उसके बाद आज देख सकते हो बजाज फाइनेंस ने कितना शानदार रिटर्न दिया है। तो ऐसी चीज़ों के बैकग्राउंड लेके बहुत सारे रिटेल निवेशकों को ऐसा दिखाया गया कि Aditya Birla कैपिटल में अगर आप निवेश करोगे तो आप बहुत ही शानदार रिटर्न कमा पाओगे। बट एक्चुअल में वास्तव में क्या हुआ है आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये शेयर कंटिन्यूसली टूटते ही चला जा रहा है। कंटिन्यूसली मतलब एक बार भी रैली नहीं आती है, आती है तो बहुत ही मामूली और छोटे टाइम के लिए आती है, और उसके बाद वापस इसमें अगर आप देख सकते हो गिरावट कंटिन्यूसली आती रहती है। और जैसे कि मैंने कहा कि सबसे बड़ी रिटेल निवेशकों की गलती यही होती है कि वो अच्छे शेयर में कभी भी एवरेज आउट नहीं करती है प्राइस, वो बुरे शेयर में हमेशा एवरेज आउट करेंगे। मतलब कोई भी शेयर उन्होंने खरीदा तो वो शेयर नीचे टूटने लगा तो ये देखेंगे नहीं कि वो डाउन ट्रेंड में आ गया है कि नहीं, क्या उसमें कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, उनके बैलेंस शीट, उनके फाइनेंशियल में कोई प्रॉब्लम है कि नहीं। वो बिना चेक किए ही कंटिन्यूसली नीचे गिरने वाले शेयर में एड ऑन करते चले जाते, प्राइस को एवरेज आउट करते चले जाते, और ये सोचते रहते कि कभी ना कभी वो शेयर वापस कम बैक करेगा और हमें शानदार मुनाफा होगा। और इसी इसी गलत फहमी का बहुत सारे लोग फ़ायदा भी लेते हैं और गलत डायरेक्शन में आपको मिसगाइड भी करते हैं। आप देख सकते हैं अभी ये शेयर की हालत क्या हो चुकी है। ऑल टाइम 52 वीक लो के करीब आ चुका है, या फिर बोल सकते हैं 52 वीक लो ही चल रहा है। अगर इसका ऑल टाइम अगर आप चार्ट देखोगे, ये देखिए 5 डेज पहले अगर आप देख सकते हो तो ये करीब करीब 97 था। एक महीने पहले अगर आप देखोगे तो ये 99 के इधर था, आप देख सकते हो यहाँ पे प्राइस। एक साल पहले इसका प्राइस देखिए फ्रेंड्स 178 था, और पाँच साल पहले अगर आप देखोगे मतलब 2000 सितंबर में ये स्टार्ट हुआ था, आप देख सकते हो 237 था। और उसके बाद आप देख सकते हो कि कंटिन्यूसली इसमें जो पैटर्न बना है वो गिरावट का पैटर्न है कंटिन्यूसली। क्योंकि मैंने कहा था कि इसमें कोई अभी तक खास ऐसा बिजनेस मॉडल नज़र नहीं आ रहा है, आप जस्ट नाम और ब्रांड के पीछे भाग रहे हो। यही हुआ था जेपी एसोसिएट में भी, क्योंकि राकेश झुनझुनवाला जी ने बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी शेयर्स खरीद लिए तो बहुत सारे लोग सोचने लगे कि हम भी खरीद लेंगे। तो फ्रेंड्स सच्चाई ये होती है कि राकेश झुनझुनवाला एक बहुत ही बड़े मतलब बोलते एनालिसिस है, और उनके लिए कोई पाँच दस हज़ार करोड़ मतलब बोलते हैं ना इतना लॉस उनके लिए बहुत ही मामूली सी अमाउंट होती है फ्रेंड्स। और वो रिस्क लेने की कुछ सोचते हैं, इसलिए वो कुछ शेयर ऐसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हैं। तो यही होता है फ्रेंड्स कि रिटेल निवेशक देखते हैं कि उन्होंने खरीदा तो हम भी खरीदेंगे। अगर Stock Market अगर ऐसा चलता तो कितना आसान हो जाता। हम लोग बड़े निवेशक देखेंगे, राकेश झुनझुनवाला जी, राधा किशन दमानी, बहुत ही बड़े मनेकर सर, इन सारे लोगों का हम लोग पोर्टफोलियो देख लेंगे, उन्होंने जो शेयर्स चुने हैं वही हम लोग खरीद लेंगे और आराम से करोड़पति बन सकते हैं। बट वास्तव में ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स, हमें बहुत सारी चीज़ें एनालाइज करने की होती है। और Aditya Birla कैपिटल में भी वही हो रहा है फ्रेंड्स कि कंटिन्यूसली इसमें गिरावट है। जब से मैंने इस शेयर के बारे में वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं मैंने हमेशा आपको एक ही सलाह दी है कि इस शेयर से दूर रहिए फ्रेंड्स। और उसके आगे मैंने ये भी कहा है कि ये शेयर मैं खुद भी लेना चाहता हूँ, पर एट what level, जब ये शेयर 200 के लेवल पे आ जाएगा तभी। अभी ये शेयर में कोई भी जान नहीं है क्योंकि इनके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट भी आने वाले हैं। और आप सभी को बताना चाहता हूँ, इससे पहले भी इनके रिजल्ट आए थे, वो कोई अट्रैक्टिव रिजल्ट नहीं थे। मतलब बोलते हैं ना, जो शेयर में रैली जान आने के लिए जो रिजल्ट मांगते हैं वो डेफिनेटली नहीं है इन शेयर कंपनी के इसमें परफॉर्मेंस में। आप देख सकते हो कंटिन्यूसली इसमें गिरावट है। फिर भी मैं आपको कुछ बातें बताने वाला हूँ कि एनएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं और देख सकते हैं इसमें कंटिन्यूसली बाइंग देखिए कितना है, 55% बाइंग। और मैं बताना चाहता हूँ ये रिटेल निवेशक ज़्यादा होते हैं क्योंकि ये सोशल नेटवर्किंग पे हमेशा वीडियो आएगा कि Aditya Birla कैपिटल जैसा शेयर खरीदीजिए, आप मल्टी बैगर रिटर्न कमाओगे। ये शेयर 237 पे था, उसके बाद 200 पे आए तो बोलेंगे कि देखिए अभी ये शेयर टूट गया, खरीद लो इसको। उसके बाद 150 पे आए तो उसके बाद बोला कि 150 पे आया, देखिए कितना सस्ता हो गया, खरीद लो। उसके बाद 140, 20 और आज देख सकते हो कि 90 के करीब आ चुका है फ्रेंड्स। और ये रिटेल निवेशक ही होते कि ये शेयर में बहुत ही ईजीली मतलब बोलते हैं ना निवेश कर देते हैं। अगर इसका आप बैकग्राउंड थोड़ा देख लोगे फ्रेंड्स तो आप यहाँ पे देख सकते हो इनका प्रॉफिट देखिए नेगेटिव में चलता है और बहुत ही मामूली सा प्रॉफिट है, जैसे कि मैंने कहा। और इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न एक बार ठीक है, आप देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा। पर आप फाइनेंशियल्स अगर देखोगे तो कोई इधर आप देख सकते हैं कि कोई डिविडेंड भी नहीं मिलता है। ऑब्वियसली कंपनी प्रॉफिटेबल ही नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न भी चलते थे। तो अगर कंपनी के पास खुद का प्रॉफिट ही नहीं रहेगा तो वो शेयर होल्डर की डिस्ट्रीब्यूट ही क्या करेगी। तो ये बहुत सारे इसमें कॉन्फ्लिक्ट है, आप देख सकते हैं बहुत सारे प्रॉब्लम्स है। अगर इनके और भी अगर डिटेल में बात की जाए तो मैं आपको इनके फाइनेंशियल को पे लेके जाना चाहता हूँ और कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहता हूँ। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो सिक्योर्ड लोन जो पहले 492 था अभी 674 हो गया है, तो लोन को थोड़ा बढ़ा दिया है, तो इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए लाइबिलिटी देखिए 5000 करोड़ थी, अभी 7000 करीब करीब 8000 के करोड़ के करीब पहुँच चुके हैं। तो बहुत ही ये जो बढ़ते ही चला जा रहा है, आप देख सकते हो डेप्थ। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये देखिए फ्रेंड्स, जो पहले करंट असेट था अभी नेट करंट असेट नेगेटिव में रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो ये बहुत सारे इंडिकेशन देते हैं कि ये कंपनी का शेयर बहुत कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा आगे आने वाले फ्यूचर में भी। तो ऐसे बहुत कुछ चीज़ें आपको वो एनालिसिस करने की होती है फ्रेंड्स। चलो इसके related profit and loss statement भी देख लेते हैं, तो कैसे दिखता है इसका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट।
देखिए नेट सेल्स और ये तो अच्छा दिखेगा ही, बट ओवरऑल इसका एक्सपेंसेस भी बहुत हाई हो, इसलिए अल्टीमेटली जो हाथ में प्रॉफिट आता है वो भी कम है इन लोगों का। और मैं आपको बताना चाहता हूँ अल्टीमेटली मैं लास्ट इस पे लेके जाना चाहता हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट है, ये देखिए ईपीएस देखिए फ्रेंड्स, कितना मामूली सा ईपीएस है, 0.03, 0.28, बहुत ही शॉर्ट ईपीएस है फ्रेंड्स। तो अगर आपको जो रिटर्न कमाने हैं Stock Market में, आप अल्टीमेटली क्यों एंटर आते हो, क्योंकि आपको जो बैंक रिटर्न देती है उससे ज़्यादा कमाना है। तो ऐसे शेयर में अगर आप रहोगे तो आपका पैसा उससे अच्छा एफडी, अगर आप बैंक का एफडी कर लेते हो तो वहाँ पे आपको ज़्यादा रिटर्न मिल जाता। पर ऐसे शेयर अगर आप सिलेक्ट करोगे इमोशन के साथ जुड़े रह के, तो डेफिनेटली आपको कोई भी अच्छा रिटर्न मिल ही नहीं सकता। और बहुत सारे लोग फ्रेंड्स इसमें फंसे हुए हैं क्योंकि ये 52 वीक लो पे चल रहा है। तो आप देख सकते हो बहुत ही मतलब बुरा हाल हुआ हुआ है। तो इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो मैंने सेकंड रीज़न बताया था कि बजाज फाइनेंस है, क्यों बहुत सारे लोगों को ऐसे सोशल नेटवर्किंग पे बताया जा रहा था। ये देखिए बजाज फाइनेंस का, ये देखिए प्राइस देखिए फ्रेंड्स, पहले पाँच रुपये का शेयर था फ्रेंड्स, ये पाँच रुपये का, और आप देख सकते हो उसके बाद ये चलते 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 आज इसका वैल्यू ढाई हज़ार के पास आसपास हो चुका है फ्रेंड्स। तो ये सारी बातें ऐसे ही बताई जाती है कि Aditya Birla कैपिटल भी ऐसे ही खरीदो और आने वाले साल में बहुत ही वो तीन से चार हज़ार से पाँच हज़ार तक पहुंच जाएगा। आप यूट्यूब पे खुद सर्च करोगे तो आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। ऐसे बहुत सारे चैनल है इस शेयर को पहले से बढ़ावा देते रहे रहे हैं, पर कोई चार्ट पैटर्न में ऐसा कोई भी स्ट्रेंथ ही नज़र नहीं आता है कि ये शेयर आने वाले साल में ऐसा कुछ परफॉर्मेंस कर पाएगा। और, और एक मैं बात बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, आखिरी बात, कि बजाज फाइनेंस का आप जरा चार्ट देखिए, ऐसा प्लेन चार्ट था और फ्रेंड्स उसके बाद ऐसा ऊपर आया है, और जो Aditya Birla कैपिटल का आप चार्ट देख रहे हो वो ऐसे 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 नीचे आया हुआ है। तो आप ऐसे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ऐसे नीचे आया हुआ शेयर वापस ऐसे ऊपर जाए, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट होता है। और ऐसा भी कह सकते हैं कि ना के बराबर होता है, क्योंकि इसके लिए बहुत ही स्ट्रांग लेवल के डिसीजन लेने पड़ते हैं। Obviously the Aditya Birla capital एक बहुत ही अच्छा ब्रांड नेम है, पर उससे रिलेटेड हम लोग ऐसे ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं कर सकते। Stock Market में हमें सारी चीज़ें अच्छी से पढ़नी होती है फ्रेंड्स। जैसे कि मैंने कहा कि यूनिटेक कंपनी, आप सभी को पता है एक ज़माना था यूनिटेक का शेयर क्या चलता था फ्रेंड्स, पर अगर आज आप उसके हालत देखोगे फ्रेंड्स तो दो रुपया भी वैल्यू नहीं है। आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये देखिए, ये देखिए यूनिटेक के शेयर अगर आप देखोगे इसका ऑल टाइम, तो ये देखिए फ्रेंड्स उसका एक ज़माने में वैल्यू देखिए फ्रेंड्स कितना था, 2008, मतलब करीब करीब 10 साल के 11 साल पहले की बात है, 521 पे चलता था और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करता था। और उसके बाद आप देख सकते हो इसका हालत क्या है। तो कोई भी कंपनी कभी क्या हो सकती है उससे रिलेटेड हम कभी भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। तो ये मत सोचिए कि ये ब्रांड है मतलब ये अच्छा ही परफॉर्म करेगा। Aditya Birla कैपिटल के और भी मतलब ब्रांड के और भी शेयर्स अवेलेबल है मार्केट में, आप चाहो तो वहाँ पे डाइवर्सिफाई अपना इनकम कर सकते हो। तो अल्टीमेटली मैंने यही बताने के लिए वीडियो बनाया था, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे कि Aditya Birla कैपिटल में निवेश किया जा सकता है कि नहीं। तो मैं इनको स्ट्रिक्टली ना ही कहना चाहता हूँ, जितने भी मैंने आज तक Aditya Birla कैपिटल से वीडियो बनाए हुए उसमें मैंने स्ट्रिक्टली ना ही बोला है। और अगर आपको बाइंग करना है, जैसे मैंने खुद भी कहा, मैं खुद भी इसमें निवेश करना चाहता हूँ, पर जब ये शेयर 200 का लेवल टच करेगा तभी मैं इसमें निवेश करने का इंटरेस्टेड रखूंगा, तब तक बिल्कुल नहीं। एक छोटा मोटा उछाल डेफिनेटली आ सकता है, आज शेयर 93 है, कल 120 तक भी जा सकता है, पर वापस वो नीचे आके 80-70 भी आ सकता है डेफिनेटली, क्योंकि जब तक कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होगा तो आने वाले टाइम में ये कंपनी में उतना स्ट्रेंथ क्रिएट नहीं होगा। तो अल्टीमेटली मेरा आंसर उन लोगों को वही है जो पूछ रहे थे कि सर क्या इसमें निवेश करें, तो आपके लिए बिल्कुल ना नहीं है, इस शेयर में आपको डेफिनेटली निवेश नहीं करना है। और सेकंड क्वेश्चन रहा, सर हमारे पास ऑलरेडी ये शेयर है तो क्या करें? देखिए अभी इतनी गिरावट हो गई है तो मैं यही कहना चाहता हूँ, अगर आप लॉस बुक करना चाहते हो तो बहुत ही हैवी लॉस होगा, तो आप इसको होल्ड करके रख लीजिए, चाहे तो वो 120-25 तक आ जाएगा, तो आप चाहो तो उसमें एक अप रन में अगर आप चाहो तो आप इसमें से निकल सकते हो, पर प्लीज़ उसमें और एवरेज आउट करने के लिए मत खरीदना क्वांटिटी, क्योंकि ये शेयर और भी गिर सकता है। जैसे कि मैंने कहा, जब तक इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट बैलेंस शीट पे नहीं आता, प्रॉफिट एंड लॉस पे नहीं आता, तब तक हम लोग इनके जो फाइनेंशियल रिजल्ट है जब तक पॉजिटिव नहीं आते तब तक ये शेयर में हम लोगों को निवेश नहीं करना है। तो यही बताने के लिए मैंने वीडियो बनाया था, आपको सावध करने के लिए वीडियो बनाया था फ्रेंड्स। सो I hope, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिए, और हाँ अगर इस चैनल में अगर आप नहीं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ ही बेल आइकन रहेगा उसके ऊपर भी क्लिक कीजिए, तो जो भी मेरा नया लेटेस्ट वीडियो रहेगा वो सबसे पहले आप ही को दिखेगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting on our next video, तब तक के लिए बाय बाय।